पश्मी सिंभुम चेंबर ओफ कामर्सन इंडस्ट्रीज के सत्र 2021-23 के लिए चुनी गई नई टीम को आज पिल्लाई हॉल सभागार में शपत दिलाई गई सपत ग्रण समारों में पूरु मुखी मंत्री मधु कोडा और सिंभुम की सांसत एवं कॉंग्रिस की प्रदेश कारेकारी अध्यक्ष गीता कोडा भी मौजुद रहें राजकुमार ओजा अध्यक्ष और पंकच भलोटिया सचीव बनाए गए हैं सभी पदादिकारियों और कारेकार्नी सदस्यों ने आज शपत ली सपत ग्रान करने के बाद कारेकरम को संबोधित करते हुए नो निर्वाचित अध्यक्ष ने सांसत के सामने वेपारियों की समस्याओं को रखा उन्होंने रईवार के बंद को समाप्त कराने और दुकानों को राद दस बे तक खोलने की अनुमती दिलाने की मांग की अध्यक्ष पर के लिए निर्वाचित हुआ हूँ आज यह सपत लेता हूँ कि इस कारेकार के लिए मैं संस्था के संबिलान और सदस्यों के लिए कारे करूंगा अध्यक्ष पर दूब आज यह सपत लेता हूँ कि इस कारेकार मैं यह मैं संस्था के संदान और सरस्यों के हीद पर कारे करूंगा धन्यवाद मुझ पर जो विश्वास दिखाया है एवं जिम्मेवारी दी है इसके लिए आप लोग का आश्वस्त करना चाहता हूं कि वेपारी के हीद के लिए सदेव तपर रहूंगा और तथा टीम भावना के साथ काम मैं मानिय सांसत महोद्या का धिहान प्रवक्त आक्रिष्ट करा करना चाहता हूं कि अभी त्योहारो का मौसम सर पर है इसलिए आपसे नमरे निवेदान है बयपारी के हीद में ध्यान को ध्यान में रखते हुए रवीवार के बंदी को खत्म करवाने कर विचार करें मैं इसके साथ ही कहना चाहता हूं कि बयपारी और आम लोगों के पोधित करती हुए कॉंग्रिस की प्रदेश कारेकारी अध्यक्ष गीता कोडा ने कहा कि समाज के विकास में व्यापार का अहम रोल होता है उन्होंने कहा कि वह राजसरकार और कींद्र सरकार दोनों जगों पर व्यापारियों को थोड़ी सहल्यत देने के लिए अपनी बातो को रखेंगी जरूर हम लोग इन पातों को सरकार के पास रखेंगे चाहिए वो स्टेट गवर्मेंट हो या सेंट्रल गवर्मेंट हो किसमें रिलेक्सेसंस होने चाहिए ताकि और लोग बेपार कर सके आज कैस को खुले हैं पहले हम देखते थे किराने के दुकान होता था है, या कपड़े का दुकान होता है, लेकिन आज लोगों की जरुगोस जैसे बड़ रही है वैसे ही बेपार भी बढ़ रहा है, यह रुखने वाला नहीं है क्योंकि हमारी जरुरते कभी इसका अंत नहीं हो सकता, कभी यह तहीं रुप नहीं सकता, तो जैसे इंसान की जरुरते बढ़ेंगी, बेपार भी बढ़ेंगा, इसलिए इसको इजी बे में करना चाहिए गौर्मेंट को, और मैं यहां यही कहना चाहूंगी, कि वेक्तिगत र हमेशा है, और सांसत के रूप में हमेशा आप लोगों के साथ हूँ, और मैं आपसरा उमिद करती हूँ, कि जो हमारी नहीं कमिटी बनी है, वो भी अच्छे तरीके से कमिटी को रण करेगी, और अपनी जिम्यदारियों का पूरी बांदारी पुर्वक, निस्टा पुर्व हिस्टा के साथ लिया जाता है, वो बहुत बड़ा जिम्यदारी का काम होता है, जब सपट ले लिया जाता है, तो मन पे एक नहीं चुनोती सामने में आ जाता है, कि हम अपने जिम्यदारियों के से निभाएं, ये जिम्यदारी सामूल कुरूप से परवावित ह immensely जैसे कि प इसे सिम्भूम जो एक बहुत ही बेकवाटे डिश्टिक माना जाता है। बहुत ही पिछरा सेथी माना जाता है। जहां पर यहां सचार्ता परतिसों दे बहुत कम है। ऐसे पर्स्तिति में सिम्भूम चेमर्स और कोमट से और हमारे इंडिश्ट्री का संस्थान जैसे इसका जिमिराली आउट बोड़ जाता है। अर चुकि जहां कहीं भी हो इसे चेमर्स के मालियम से हम यहां के सभी जो जन्दमानस हैं जो हमारे पप्लिक हैं लोग हैं। हम विपाल के माध्यम से हम समाजी दायट को निर्भान करते हैं। विपाली जो विपाल वर्ग है वो अपने विपाली कार्टों के अत्रिक भी एक अपना प्रिवाद के समाज का अंग होता है। मुकंद रुंग्टा को वेट सिम्भूम डिस्टिक्ट क्रिगेट एसोशेशन का अध्यक्ष बनाया गया है। आज एसोशेशन की वार्षिक आमसभा हुई जिसमें सर्वसमती से मुकंद रुंग्टा को अध्यक्ष चुना गया। इससे पहले नंदलाल रुंग्टा एसोशेशन की अध्यक्ष थे। स्वास्त कार्णों से उन्होंने यह पत छोड़ दिया है। सत्र 2021-24 की लिए मुकंद रुंग्टा को नया अध्यक्ष चुन लिया गया है। बाकी पदों पर कोई फेर बदल नहीं किया गया है। वार्षिक आमसभा के दावरान सत्र 2021-21 के आय और व्यपर चर्चा के बाद सर्वसमती से पारित कर दिया गया। एसोसिसन के महासचेव असीम सिंग ने बताया की वार्षिक आमसभा के दावरान सीजन 2021-22 की प्रत्योगिताओं के लिए तिथी का निर्धारन कर दिया गया है। असीम सिंग्भूम जीला के टेट संग की वार्षिक आमसभा आज विशा मुंदा के प्रत्योगिति मैदान प्रशंपन हुआ है। इसमे जो सबसे महत्वपून था कि अर्ले तीन वर्सों के लिए मतलब 2021-24 के लिए नई काजकार्णी शमिती का गठन हुआ है। और हम लोगों ने सर्व शम्ती से अपने कमिटी के अगठन किया है। मुकंदर उंका हमारे नए अध्यक्ष बने हैं। मंदराज उंका जी प्रतिकत कार्मों से काफी लंबे अंदराज तक असोशेशन का श्रिवाक किये हैं। मुकंदर उंका का जिसा निर्देश में अगले तीन सार ये कमिटी काज करें। पांकी जितने ही सदसित्थे हमारे सब एजटी रह गए हैं। सब का युनेडिमस चैन हो गया। जो मुकंदर की बात थी वह हमारा तार्शिक बजट और कलेंडर। ये दो मोही हाउस ने अनुमोधन किया है उसका जो काज कार्णी की समित्य की बैठार में पास हुआ था। जो बजट है हमारा उस बजट में करीब करीब हम लोग को व्यर्ड राकुते का नुक्षान है। ये रेसोसेशन इस बात का पूरा प्रयास करेगा कि हम अपने खर्चे में करणोटी कर उसको पाड़ सके। उपाद्यक्ष थी पहले अब अधक्ष बने हैं और उनके जगह में जो एक उपाद्यक्ष का पड़ फाली हुआ था। पूरी काज़कारणी है इस प्रकार है अधक्ष मुकंद्रूंता उपाद्यक्ष मनवारी लाल नेवतिया डॉक्टर विजे मुनरा शुसील कुमार सिंग्ष हानिया महासची एसीन कुमार सिंग्ष पूसा दक्ष सुक्तियोग फजदार पांच हमारे कमिटी मेंबर है जीत पूसा दक्ष में सुक्वियों पूदार की है अग्ष तीन हमारे स्टेक्ष सकी है पूर्ट प्रकास दुक्ता फैज हमत और अनुप बर्मेंग्ष लुपंग गुटू YFC द्वारा आयोजित दो दिवसिय फुटबॉल टूर्णामेंट का समापन रहिवार को हुआ विजेता और उपविजेता टीम के खिलाडियों को चैंबासा की विधायक दीपक बिर्वा और चैंबासा SDPO दिलीप खल्खों ने पुरसकार प्रदान किया विधायक दीपक बिर्वा ने टुनामिंट के समापन समारों में YFC लुपुंगुटू के लिए फुटबॉल स्टीडियम बनाने की घोशना की ताकि खिलाडियों को आगे बढ़ाया जा सके विधायक ने कहा कि कुल्हान शहीदों की धर्ती है शहीदों के नाम पर खेल प्रतिवगिता का आयूजन किया जाएगा उन्होंने युवाव को नसापान से दूर रहने का आखवान किया वहीं अभिभावकों से अपने बच्चों को सिक्षित करने का आखवान किया SDPO दिलीब खलकों ने युवाव से समाज की कुरितियों को दूर करने का आखवान किया टूर्णामेंट का फाइनल मुकाबला टाटा कॉलेच चैंबासा और विस्ट कुल्हान बड़ा गुईरा टीम के बीच खेला गया मुकाबला बराबरी पर होने से ट्रै ब्रेकर में विस्ट कुल्हान बड़ा गुईरा की टीम ने टाटा कॉलेच चैंबासा को तीन दो से पराजित कर खिताब पर कबजा जमा लिया गदाटा के बादटा कुल्हान बोना वेकि मुटे के बिलागर आपसे भिचार भी इसाह वादो